Hello friends, कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ स्वस्थ होंगे, अच्छे होंगे, मजे में होंगे और पॉजिटिव फील कर रहे होंगे। आपको हमेशा पॉजिटिव फील करना है क्योंकि एक पॉजिटिव थॉट आपके लाइफ में सौ गुना पॉजिटिविटी अट्रैक्ट करता है, राइट? और आज की इस रीडिंग में हम देखेंगे आपकी लव लाइफ की करंट सिचुएशन, इस वक्त आपके पर्सन की फीलिंग्स आपके लिए, ये रिकंसिलिएशन के बारे में क्या सोच रहे हैं, करंट में ऑब्स्टेकल क्या है और आपको करना क्या चाहिए इस वक्त, ठीक है। चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इस वक्त इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, लाइक करने से एनर्जीज एक्सचेंज हो जाती है। अगर आपको आपकी Personal Reading करानी है, स्क्रीन पे दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप पर मैसेज कर सकते हो, वहाँ पे आपको डिटेल्स मिल जाएगी कॉल कैसे बुक करनी है, ठीक है। Angels crystals bracelet, crystal tree और क्रिस्टल्स के जो भी प्रोडक्ट्स लेने हैं सेम नंबर पे कांटेक्ट करना है। मेरा सिर्फ एक नंबर है जो वीडियो में डिस्क्रिप्शन में है, ठीक है। देखिए क्या निकल के आता है, वीडियो को एंड तक जरूर देखना है। गाइड करो यूनिवर्स। फिर यूवर्स की लव रिलेशनशिप में करंट में क्या चल रहा है, इनके लव रिलेशनशिप की करंट सिचुएशन बताएं। इनके लव रिलेशनशिप की current situation, four of swords की एनर्जी से आप बहुत परेशान हो, नींद नहीं आ रही रातों को, नेगेटिव थॉट्स ज़्यादा है और नेगेटिव थॉट्स जो कि थर्ड पार्टी को लेकर है। थर्ड पार्टी रोमांटिक होने के चांसेस बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है। थर्ड पार्टी ने आपकी रातों की नींदें उड़ा ली है। आपके दिल और दिमाग में सिर्फ और सिर्फ यही एनर्जीज है, आपके साथ धोखा हुआ है और इस धोखे को आप कभी माफ नहीं करोगे। आपके पर्सन ने आपका दिल तोड़ा है, आपका दिल निकाल कर फेंक दिया है, आपके दिल को इन्होंने पैरों तले कुचल दिया है। इतना नफरत ये पर्सन आपसे कैसे करने लगा आपको नहीं समझ में आ रहा। और आपको लग रहा है, बहुत सारे लोग यहाँ पे 90% लोगों को लग रहा है कि आपके पर्सन के ऊपर जादू टोना हुआ है, नहीं तो ये पर्सन ऐसे कभी नहीं बदलते थे। कुछ तो हुआ है, ऐसा क्या हुआ कि ये पर्सन सडन इतना नेगेटिव हो गया आपको लेकर। इस एनर्जीज में करंट में आपको नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन है, पिछले 5-6 महीने एक साल हो चुका है और करंट एनर्जीज में आप बहुत ज्यादा रोते हुए दिखाई दे रहे हो, सैड एनर्जीज में हो। आपको सिर्फ और सिर्फ डर सता रहा है, लग रहा है कि कोई आपको जैसे कि पकड़ पकड़ कर खींच खींच कर मार रहा है। आपको सर दर्द होता है भारी, बहुत ज्यादा डिप्रेशन फील होता है। आप में से कुछ लोगों को जो कि, अ, जैसे कि साइकेट्रिस्ट की ट्रीटमेंट भी चल रही होगी। आपके पर्सन ने आपके मेंटालिटी कंप्लीट डिस्टर्ब कर दी है। स्ट्रेस टेंशन आपकी जिंदगी में बहुत ज्यादा बढ़ चुका है। आप दिल से वेट कर रहे हो कि ये पर्सन वापस आ जाए आपके पास, क्योंकि जब तक कि ये पर्सन वापस नहीं आएंगे कुछ अच्छा नहीं हो सकता आपकी लाइफ में। आपको इनके करंट में बहुत ज्यादा जरूरत है और आपके माइंड में बार बार यही थॉट्स चलते हैं कि इस पर्सन ने आपको कैसे धोखा दिया। आप इस पर्सन के धोखे को भी माफ करने के लिए रेडी हो। आप इनके लिए एफर्ट्स लगाते हुए दिखाई दे रहे हो, सामने से बातें करते हो, सामने से एफर्ट्स लगाते हो, सामने से इनको कॉल मैसेजेस करना, सोशल मीडिया पे अगर इन्होंने आपको ब्लॉक भी कर दिया है तो फेक आईडी से इनको मैसेजेस करते रहना। और अगर आपके पर्सन पहले तो रिप्लाई कर नहीं रहे हैं और अगर करते हैं तो आपका लड़ाई झगड़ा ही हो रहा है और ये पर्सन आपको क्लियर बता रहे हैं कि आप चले जाओ, आप चले जाओ, नहीं चाहिए रिश्ता, नहीं चाहिए आप, क्यों आप इनको परेशान कर रहे हो। और ये एनर्जीज आपको और ज्यादा रुला रही है, ठीक है।
बहुत रातें हो चुके, बहुत महीने हो चुके कि आप रातों को सोए नहीं हो। नेगेटिविटी है, ट्वेंटी फोर सेवन आप सिर्फ और सिर्फ जाग रहे हो, थकते हो, थोड़ा बहुत नींद आ भी जाता है, लेकिन चौबीस घंटों में से दो घंटे से ज्यादा आप सो नहीं पाते। बहुत ज्यादा थके हुए हो तो तीन घंटे चार घंटे, लेकिन आप जैसे पहले खुश थे, आपके पर्सन के साथ थे कि सुकून की नींद आपको आती थी, इस एनर्जीज को आपने बहुत टाइम हो चुका है, बहुत महीने हो चुके हैं, जिया ही नहीं है। आपकी जिंदगी से खुशी कंप्लीट और कंप्लीट गायब हो चुकी है और आपको ये समझ में नहीं आ रहा है, आपको अपनी गलती समझ में नहीं आ रही कि आखिर आपने ऐसा किया क्या था कि ये पर्सन ने आपको इस तरह से ट्रीट किया है। अपने लिए लड़ने का दिल कर रहा है, अपने लिए जस्टिस मांगने का दिल कर रहा है और इस रिश्ते को कुछ भी करके आपको फिर से पहले जैसा बनाना है। आप इस पर्सन के साथ, जैसे कि आप, आप इस पर्सन को प्यार से समझाना चाहते हो, आपके पर्सन समझ नहीं रहे हैं। आप इनको गुस्से से समझाना चाहते हो, आपके पर्सन समझ नहीं रहे हैं और आपको इस पर्सन ने बहुत नाराज कर दिया है इस रिश्ते में, ठीक है। टॉरस को कैप्रिकॉर्न, वृषभ, कन्या, मकर राशि, जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस, मिथुन, तुला, कुंभ राशि और एरीज, लियो, सजिटेरियस, मेष, सिंह, धनु राशि आपके आपके पर्सन की हो सकती है। तो ये आपके रिश्ते की करंट सिचुएशन थी। गाइड करो यूनिवर्स। ये सिचुएशन जिनसे भी रेजोनेट हुई है, इनके पार्टनर के current feelings मेरे व्यूअर्स के लिए क्या है, इस वक्त इनके पार्टनर मेरे व्यूअर्स के लिए क्या सोच रहे हैं। जितना नेगेटिव मेरे व्यूअर्स के दिमाग में है, क्या सच में इनके पार्टनर इतने नेगेटिव है मेरे व्यूअर्स के लिए? क्या सच में इनके पार्टनर इतने नेगेटिव है मेरे व्यूअर्स के लिए? इनके पार्टनर की current feelings इस वक्त क्या है? current feelings आपके पर्सन की। आपके पर्सन के दिल के इंट्यूशन इस वक्त बहुत ज़्यादा पावरफुल है, बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है। इनका दिल इनको इस वक्त बार बार कह रहा है कि इनको आपके लिए जो कि इस वक्त तो एक्शन नहीं लेना चाहिए, इस वक्त आपको प्रॉब्लम हो सकती है अगर ये आपको एक्शन लेते हैं, अगर ये आपको ऑफर करते हैं, अगर ये इस रिश्ते की न्यू बिगिनिंग के लिए जल्दबाजी करते हैं, क्योंकि पहले तो सब कुछ करके देख लिया है और अगर इतना ही आसान होता रिश्ता स्टार्ट होना तो उसी टाइम पे आपको छोड़ते क्यों, उसी टाइम पे आपको नो कॉन्टेक्ट में क्यों डालते? तो कुछ तो वजह थी, ये आपको समझना होगा, क्योंकि इनका तो करंट एनर्जीज में आप ही से शादी करने का दिल है, आपको नई तरह से फिर से रिस्टार्ट देना है, रिश्ते में फिर से स्टार्ट करना है, आपके लिए एफर्ट्स लगाने हैं और इतने एफर्ट्स लगाने हैं थर्ड पार्टी खुद होकर इस रिश्ते से भाग जाए। आपके पर्सन वो प्लानिंग बनाते हुए दिखाई दे रहे हैं। थर्ड पार्टी के ऊपर बिल्कुल भी फोकस नहीं, थर्ड पार्टी के थॉट्स भी इस पर्सन के माइंड में नहीं है, बहुत काम करते रहते हैं, बिजी रहते हैं और बैक ऑफ द माइंड सिर्फ आप ही के प्लानिंग चलते हैं, आप ही के थॉट्स इस पर्सन के दिमाग में, जैसे कि फोर ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी आपके साइड से थी, लेकिन फाइव ऑफ सोर्ड्स आपके पर्सन के साइड से है। जितनी तकलीफ आप झेल रहे हो करंट में आपके पर्सन से दूर रहकर, उससे दस गुना ज्यादा तकलीफ आपके पर्सन को करंट में हो रही है आपसे दूर रहकर। ट्वेंटी फोर सेवन ये पर्सन आपके बारे में सोच रहे हैं, ये पर्सन खुद बहुत ज्यादा डिप्रेशन में है, इनकी हिम्मत टूट रही है आपसे दूर होने की।
कभी भी ये कुछ ऐसा गलत कर सकते हैं जिससे कि इनकी फैमिली में कुछ और फिर से एक नया प्रॉब्लम क्रिएट हो जाए। आपके पर्सन इस एनर्जी से डरते हैं क्योंकि हाँ ये आपको अपनाना चाहते हैं, आपसे शादी करना चाहते हैं, लेकिन इनको अपने फैमिली को डिस्टर्ब नहीं करना, अपने फैमिली को नाराज नहीं करना है। इनको आपसे शादी करनी भी है लेकिन अपने फैमिली की परमिशन के साथ। और आपके पर्सन यही सोच रहे हैं कि आखिर ये ऐसा क्या कर सकते हैं। इनको आपका करंट में बहुत ज़्यादा फिजिकल अट्रैक्शन हो रहा है और दिल से प्रे कर रही है यूनिवर्स से कि एक मौका मिले आप दोनों को एक दूसरे से मिलने का, एक दूसरे से मिलने का एक मौका मिले, आप दोनों कुछ टाइम के लिए एक दूसरे के सामने आ जाओ, ताकि आपके पर्सन जो कि इनको करंट एनर्जीज में आपके अंदर ईगो दिखाई दे रहा है, तो इनको लग रहा है कि टेक्स्ट या मैसेजेस में आपको रिप्लाई देकर कोई फायदा नहीं है, वहां पर तो इनको ईगो दिखाना ही पड़ेगा आपको, लेकिन आपको फेस टू फेस मिलकर बात करेंगे ताकि आप इनको ईगो ना दिखा पाओ, ठीक है। इनसे आपका ईगो बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं होता, ठीक है। ये चाहते हैं कि आप इनको ईगो ना दिखाओ, ये पर्सन आपसे बात करे तो आप तुरंत रिप्लाई करो, इनके जैसे नहीं कि आपने मैसेज किया तो ये पर्सन आपको दो चार पाँच दिन तक रिप्लाई नहीं करते, तो ऐसे ना करो। इन्होंने आपको अभी हाई किया तो आप तुरंत वहां से हाई कर दो, इनको तुरंत रिप्लाई करो, क्योंकि आपका इग्नोरेंस मतलब इस पर्सन का हेडेक ज्यादा बढ़ेगा, तो ये अपना हेडेक और ज्यादा बढ़ाना नहीं चाहते, जिस वजह से ये पर्सन इस वक्त आपके लिए एक्शन लेते हुए दिखाई नहीं दे रहे हैं। लेकिन ये जहां पर भी है इनको करंट एनर्जीज में बहुत ज्यादा बर्डन फील हो रहा है और अब ये पर्सन उस बर्डन से निकलकर आपके पास आने के लिए निकल चुके हैं। अब नहीं चाहिए इनको ये बर्डन। करंट एनर्जीज में इनको भले अपने फैमिली की फिक्र हो रही है, लेकिन इनकी फैमिली से भी ज्यादा इंपॉर्टेंट करंट में इनको आप हो, ठीक है। गाइड करिए यूनिवर्स। ये जो भी एनर्जीज आई है इनके पर्सनल रिकंसिलिएशन के बारे में क्या सोच रहे हैं करंट में, इनके पर्सनल रिकंसिलिएशन के बारे में करंट में क्या सोच रहे हैं रिकंसिलिएशन के बारे में। हंड्रेड परसेंट इनको रिकंसिलिएशन चाहिए, लेकिन इस पर्सन को इस बात का बुरा लगता है कि पता नहीं ये आपको ऑफर करेंगे तो आपके साइड से क्या एनर्जीज रहेगी। इनको आपके साइड से रिजेक्शन फील हो रहा है, आपको रिग्रेट है कि आपने इस पर्सन से प्यार किया और आप इस पर्सन को कभी माफ नहीं करोगे, आप इस पर्सन को नाराज करोगे। ये चाहते हैं रिकंसिलिएशन, लेकिन इनको लगता है कि शायद रिकंसिलिएशन पॉसिबल नहीं है। अब आ रही है, अब जब इनका बर्डन बढ़ा, जब ये खुद परेशान हो गए उन लोगों से, तब ये आ रहे हैं। और तब तक आपके क्या हालात हुए, आपके पर्सन ने आपको मुड़कर भी नहीं देखा और ना ही इन्होंने आपको पूछना जरूरी समझा। आप इनको ऐसा कुछ बोलोगे जिस वजह से आपके पर्सन करंट एनर्जीज में रिकंसिलिएशन की इच्छा होने के बावजूद ये आपके साइड से एफर्ट्स का इंतजार कर रहे हैं। हंड्रेड परसेंट इनको रिकंसिलिएशन चाहिए, लेकिन एफर्ट्स आप ही से डलवाएंगे, आप ही का देखेंगे कि आप क्या कर सकते हो इनके लिए, इनको पाने के लिए।
इन्होंने भले आपको हर सोशल मीडिया अकाउंट पे ब्लॉक कर कर रखा है, लेकिन इनको आपके साइड से एफर्ट्स दिखने चाहिए। जैसे कि अगर आपको इनका घर का एड्रेस पता है तो आप इनके घर पे जाके कुछ कर सकते हो, आप इनसे बात करने की कोशिश कर सकते हो। अगर आपको इनका कॉलेज पता है, कॉलेज में जाके जहाँ पर आप दोनों जॉब करते हो एक जगह पे, तो वहां पर जाकर मतलब कुछ अलग आप क्या कर सकते हो। अब वो बात अलग है कि अगर आप ऐसा कुछ करने के लिए जाओगे भी, फिर भी ये पर्सन आपको कुछ इतना वैल्यू नहीं देने वाले। बस इनको आपके एफर्ट्स दिखने चाहिए, ये दिखना चाहिए कि आप अभी भी इनका पीछा कर रहे हो, आपको अभी भी ये पर्सन चाहिए। ये एनर्जीज आपके पर्सन की पॉजिटिव एनर्जीज, ये एनर्जीज आपके पर्सन का कॉन्फिडेंस इंक्रीज करेगी, ठीक है। आप एक एम्प्रेस हो और ये एक एम्परर है और आप दोनों ही सेम एनर्जीज में हो। करंट में ना तो आप इस पर्सन के सामने झुकने के लिए रेडी हो और ना ही आपके पर्सन आपके सामने झुकने के लिए रेडी है। आप अपने पर्सन के साइड से एक्शन चाहते हो, आपके पर्सन आपके साइड से एक्शन चाहते हैं। हो सकता है कि आप दोनों ने एक दूसरे को ब्लॉक कर दिया है गुस्से में, या तो हो सकता है कि आपके पर्सन ने सिर्फ आपको ब्लॉक कर दिया है, तो आपको ये बुरा लगता है बहुत बहुत ज्यादा, मतलब हेडेक बढ़ता है आपको ऐसी एनर्जी से कि इसने आपको ब्लॉक कर दिया है तो मैं क्यों अब इसके लिए एफर्ट्स लगाऊं। तो ये एनर्जी आपके पर्सन को करंट में फील हो रही है, ठीक है। गाइड करिए यूनिवर्स, ठीक है, गाइड करिए यूनिवर्स। ये इस वक्त मेरे व्यूअर्स से क्या बात करना चाहते हैं, ये इस वक्त मेरे व्यूअर्स से क्या बात करना चाहते हैं? वो आपको कहना चाहते हैं कि भले करंट पे जो भी चल रहा है, इनको डेस्टिनी पे भरोसा है, किस्मत इनका जरूर साथ देगी और आपके रिश्ते में सब कुछ अच्छा होगा, पॉजिटिव चेंजेस इस रिश्ते में जरूर आएंगे। इस बात के ऊपर आपके पर्सन को करंट में भरोसा है। आपको यही कहना चाहते हैं कि आप भी किस्मत पे भरोसा रखो, वो भगवान है और भगवान हमारा कभी बुरा नहीं करेगा। ये आपको करंट में यही कहना चाहते हैं, ठीक है। गाइड करो यूनिवर्स। इस वक्त इनके पर्सन अगर इनको लेकर इतने पॉजिटिव है, इनके अंदर ईगो भी दिखाई दे रहा है, लेकिन इस वक्त इस रिश्ते में मेन ऑब्स्टेकल क्या है, इस वक्त इनके रिश्ते में मेन ऑब्स्टेकल क्या है, इस वक्त इनके रिश्ते में मेन ऑब्स्टेकल क्या है, वही एनर्जीज है। मेन ऑब्स्टेकल में है कि आप दोनों अपने अपने काम में बिजी रहने की कोशिश कर रहे हो, अपना माइंड डिस्ट्रैक्ट करने की कोशिश कर रहे हो और एक दूसरे को ये जताने की कोशिश कर रहे हो कि आपको इनकी जरूरत नहीं है और वो आपको दिखा रहे हैं कि उनको आपकी जरूरत नहीं है, लेकिन बैक ऑफ द माइंड है कि बात करना है, बात करना है, मिलना है, मिलना है। जो आप दोनों एक दूसरे को शो ऑफ कर रहे हो एक दूसरे के बिना खुश रहने का, ये इस रिश्ते का सबसे बड़ा ऑब्स्टेकल है रिकंसिलिएशन के लिए, ठीक है। आपको तो वैसे भी इन्होंने ब्लॉक कर कर रखा है, तो आपके साइड से तो एफर्ट्स जाने नहीं चाहिए। कम्युनिकेशन रिसीव जरूर होगा इस पर्सन का, ये आपको पता है और इस बात पे यकीन कर रहे हो आप, और जो कि जिंदगी में आगे बढ़ रहे हो, जो कि बहुत अच्छी बात है। और इसी एनर्जी से आप अपने पर्सन के एक्शन को भी देखोगे अपनी जिंदगी में बहुत जल्दी, ठीक है। एट ऑफ हैंड्स की एनर्जी स्पीड से बता रही है कि स्पीड से इस पर्सन का एक्शन आएगा, अभी ज्यादा टाइम तक वेट नहीं कर पाएंगे, ठीक है। या आपको अपने बिना खुश देख ही नहीं पाते। गाइड करें यूनिवर्स।
इनके रिश्ते में नियर फ्यूचर क्या हो सकता है, अगले आठ दस पंद्रह दिनों में इस रिश्ते में क्या हो सकता है, अगले आठ दस पंद्रह दिनों में आपके पर्सन आपसे अपनी फीलिंग छुपा लेंगे और ये अपना दिमाग लगाएंगे, कुछ ऐसा दिमाग जो कि आप दोनों का रिश्ता सडन स्टार्ट भी हो जाए और आप और आपके पर्सन का अकेलापन भी दूर हो जाए, ठीक है। ऐसा कुछ दिमाग, क्योंकि नॉर्मली तो आप इनकी बात मानोगे नहीं, नॉर्मली तो आप इस पर्सन का एक भी ऑफर स्वीकार नहीं करोगे, तो आपके पर्सन आप कुछ नया आइडिया लगाएंगे आपको फंसाने के लिए, आपको कुछ टाइम आपके साथ स्पेंड करने के लिए, ठीक है। इंटेंशंस तो रहेंगे इनके प्योर कि इनको टेन ऑफ टेन ऑफ पेंटाकल्स के एनर्जीज, मतलब कि आप ही को अपनाना है, आप ही से शादी करनी है, आप ही को जीतना है। लेकिन नियर फ्यूचर की एनर्जीज में रहेगा कि कुछ टाइम आप इनके साथ स्पेंड करो, उसके बाद हम फ्यूचर का देखेंगे कि क्या करना है, कब शादी करनी है। ऐसी एनर्जीज में आपके पर्सन अगले आठ दस पंद्रह दिनों में आपके रिश्ते में बनेगी, ठीक है। तो हम देखते हैं ऐसी एनर्जीज में आपको करना क्या चाहिए। गाइड करिए यूनिवर्स, ये जो भी एनर्जीज आई है ऐसी एनर्जीज में करंट में मेरे व्यूअर्स को क्या करना चाहिए। ये जो भी एनर्जीज आई है ऐसी एनर्जीज में करंट में मेरे व्यूअर्स को क्या करना चाहिए, आपको इस पर क्या करना चाहिए। सिक्स ऑफ पेंटाकल्स, ये रिश्ता जरूर बैलेंस होगा, आप दोनों गिविंग और रिसीविंग की एनर्जीज में आओगे, लेकिन करंट में कोई है जो कि आपको आपके पर्सन के पास जाने से रोक रहा है, कोई आपको आपकी जिंदगी को लेकर सही गाइड कर रहा है। तो करंट में आपको कहा जा रहा है कि ज्यादा इमोशनल मत होना, आपको किसी का जो भी पर्सन आपको गाइड कर रहा है करंट में, रुक जाओ, ये पर्सन जैसा कह रहे हैं उनको फॉलो करो, क्योंकि एक मैच्योर्ड पर्सन है जो कि आपके अच्छे के बारे में बुरे के बारे में समझ रहा है, किसमें आपकी अच्छाई है किसमें आपकी बुराई है समझ रहा है। तो आपको इस वक्त इनको सुनने की जरूरत है, ठीक है। आपको ओवर थिंकिंग से बचना है, नेगेटिव एनर्जी से बचना है, रात रात भर जागकर परेशान रहने से बचना है, इससे आपकी नेगेटिव एनर्जीज और ज्यादा बढ़ रही है। इस नेगेटिव एनर्जी से बचने की कोशिश करो, खुद को हैप्पी रखने की कोशिश करो। और कोई अगर मैच्योर्ड पर्सन है जो आपको गाइड कर रहा है, मतलब कि आपके एज से दस पंद्रह साल बड़ा, अगर कोई ऐसा पर्सन आपको कुछ गाइडेंस दे रहा है करंट में, तो उनके गाइडेंस को करंट में आपको फॉलो करने की बहुत ज्यादा जरूरत है, ठीक है। ये करंट एनर्जीज में आपके लिए आया है और ओवर थिंकिंग तो बिल्कुल नहीं करना आपको, ठीक है। हम देखते हैं इसी एनर्जीज में आपके लिए एंजल गाइडेंस क्या है इस वक्त, एंजल्स आपको क्या कहना चाहेंगे। गाइड करिए यूनिवर्स से जो भी एनर्जीज आई है ऐसी एनर्जीज में करंट में मेरे व्यूअर्स के लिए एंजल गाइडेंस क्या है, ऐसी एनर्जीज में करंट में मेरे व्यूअर्स के लिए एंजल गाइडेंस क्या है। यस, आपको देखिए पहले तो अपने आप को रिलैक्स रखो, आपका फेवरेट कोई म्यूजिक सुनो, अगर आपको गाना गाने की आदत है गाना गाओ, अपने बेडरूम में गाओ, बाथरूम में गाओ, अपने दोस्तों के बीच में गाओ, ठीक है। आपको इस वक्त अपने आप को हील करने के लिए संगीत को यूज करना है, ठीक है। यूनिवर्स आपके साथ है और आपको सब कुछ दिया जाएगा जो आपके नसीब में है, आपकी किस्मत में है। आपकी किस्मत का लिखा कोई नहीं चुरा सकता, आपके साथ गलत कर कर कोई खुश नहीं रह सकता अपनी जिंदगी में, ठीक है। तो करंट एनर्जीज में अपने आप को हील करने के लिए अगर आप संगीत का सहारा लेते हो तो आपके लिए बहुत ज्यादा अच्छा रहेगा, ठीक है।
यूनिवर्स आपके साथ है, आपको अपने पैशन को भी फॉलो करने की बहुत ज्यादा जरूरत है। आपके साथ गलत हुआ है और उसका बदला यूनिवर्स ले लेंगे, यूनिवर्स पनिश करेंगे आपके पर्सन को, या तो जिन भी लोगों ने आपके साथ बुरा किया है, ये इनके फैमिली वाले हो सकते हैं या तो थर्ड पार्टी हो सकती है, उनको पनिशमेंट मिलेगा उनका, ठीक है। बस आप अपने आप को हील करो, जरूरत है आपको हीलिंग की। तो यस, यही है रीडिंग। अगर रीडिंग रेजोनेट वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपको आपकी Personal Reading करानी है, स्क्रीन पे दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हो, वहां पे आपको डिटेल्स मिल जाएगी, कॉल कैसे बुक करनी है, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।